Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे 11 August 2023 के important current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, इस video का जो pdf है वो आप लोग को हमारे टेलीग्राम से मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। टेलीग्राम पर आप लॉजिक पाठशाला 16 को डायरेक्ट भी सर्च कर सकती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं मोटिवेशन कोट से। दुनिया की हर परेशानी आपकी हिम्मत के आगे घुटने टेक देती है। तो अगर कोई भी देखिए लाइफ में प्रॉब्लम आए, परेशानी है, अगर आपके अंदर हिम्मत है, आपके अंदर जज्बा है ना, तो वो परेशानी आपके जज्बे, आपके हिम्मत से बड़ी नहीं हो सकती। देखना वो एक, वो एकदम आप उसे सॉल्व कर पाएंगे। लेकिन कई बार होता है कि हम परेशानी से बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट हो जाते हैं और वो प्रॉब्लम बढ़ती रहती है because हम उसे सॉल्व नहीं कर पाते। इसलिए फ्रेंड्स हमेशा मोटिवेट रहें, परेशानी तो आती जाती रहती हैं, उसको सॉल्व करके आगे बढ़ने की कोशिश करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। क्वेश्चन है पहला, the third and final meeting of G twenty anti corruption working group under India's presidency was held in which city? Bharat की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी भ्रष्टाचार निरोधक कार्य समूह की जो तीसरी और अंतिम बैठक है किस शहर में आयोजित की गई? तो ये इसके लास्ट बैठक हुई है जिसका आयोजन किया गया कोलकाता शहर में। इस बैठक में जी ट्वेंटी कंट्रीज़ देशों के जो जी ट्वेंटी की कंट्रीज़ हैं देखिए, और इसमें टेन इनवाइटी कंट्रीज़ भी थी और अलग-अलग जो है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के वन फिफ्टी फोर डेलीगेट से भी अधिक ने जो है वो इसमें पार्टिसिपेट किया, इसमें शामिल हुए थे इस मीटिंग में। इससे पहले जो पहली और दूसरी एंटी करप्शन वर्किंग ग्रुप की मीटिंग हुई थी वो भी याद रखिएगा, पहली मीटिंग हुई थी गुरुग्राम में और दूसरी मीटिंग हुई थी ऋषिकेश में। और अब तीसरी मीटिंग का आयोजन कहाँ किया गया है तो ये भी याद रखिएगा फ्रेंड्स, कहाँ पे, कोलकाता में। इसके अलावा कुछ और मीटिंग्स की बात करती हैं तो देखिए थिंक ट्वेंटी सेक्रेटरीट समिट ये हुआ मैसूर कर्नाटक में। जी ट्वेंटी एम्पावर समिट हुआ गांधीनगर गुजरात में। जी ट्वेंटी ग्रीन और sustainable growth agenda for global economy meeting ये कहाँ हुई, न्यू दिल्ली में। ये है fourth environment and climate sustainability working group meeting, इसका आयोजन कहाँ किया गया, चेन्नई तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन देखिए, Maya is in news recently, what is it? देखिए माया अभी हाल ही में देखिए चर्चा में काफ़ी रहा है, ये है क्या देखिए, तो याद रखेंगे ये है ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम को कहा गया है ओ एस माया। अब, अब इस सिस्टम किस तरीके से वर्क करेगा या इसका क्या यूज़ है देखिए, तो इसमें विंडोज़ जैसा इंटरफेस और जो भी फंक्शंस हैं उसको एक तरीके से वो सभी देखिए कार्य क्षमताएँ होंगी जैसे विंडोज़ में होती हैं, और इससे यूज़र्स को इसमें बदलाव के दौरान काफ़ी जो डिफरेंस देखने को नहीं मिले। और इसका वर्क क्या होगा, देखिए जो साइबर अटैक्स होते हैं ना काफ़ी ज़्यादा, या जो मेलवेयर अटैक्स होते हैं उनको प्रिवेंट करने, उनको ये रोकेगा सिस्टम, क्योंकि इनमें काफ़ी ज़्यादा संख्या में इंक्रीजमेंट देखने को मिला है, तो उसको ये प्रिवेंट करने में भी काफ़ी मदद करेगा। ठीक है, तो इसको ध्यान रखिए, ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, इस, इस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है, which state has recently launched the Meri Mati Mera Desh campaign in the state. हाल ही में किस राज्य ने मेरी माटी मेरा देश अभियान शुरू किया है? राइट आंसर महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र ने इस कैंपेन को शुरू किया है। महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे ने इस कैंपेन को लॉन्च किया है। ये जो कैंपेन है, इस कैंपेन का देखिए सिर्फ यही पर्पस नहीं है कि जो हमारे शहीद हैं उनको ट्रिब्यूट देना, ऑल्सो देखिए ये पेट्रियटिज्म जो हमारी देशभक्ति और जो नेशन बिल्डिंग और नेशन की तरफ हमारी सर्विस है उसके लिए भी इसको जो है वो इसकी इसको स्थापित करने की जो योजना है वो बनाई गई है। तो इस कैंपेन से इस तरह से इफेक्ट लेके आया जाएगा और इसको अभी हाल ही में लॉन्च किया है महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे ने। महाराष्ट्र की बात करें, कैपिटल है मुंबई। देखिए chief minister Eknath Shinde, deputy chief minister Devendra Fadnavis, governor यहाँ के हैं रमेश बैस। अब आते हैं रिवीजन पे महाराष्ट्र से कुछ Current Affairs की। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। महाराष्ट्र के जो प्रिजन डिपार्टमेंट है उन्होंने वीडियो कॉल फैसिलिटी शुरू की थी फॉरेन नेशनल जो है उनके लिए कि वो video call facility video call कर सकते हैं फिफ्टीन मिनट्स के लिए। इसके अलावा इंडिया का पहला कार्बन न्यूट्रल विलेज ये डेवलप होने जा रहा है महाराष्ट्र के थाने डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट याद रखेंगे जो महाराष्ट्र में वारकरी कम्युनिटी है उन्होंने महाराष्ट्र में पालकी फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया। महाराष्ट्र के द्वारा एक पोर्टल लॉन्च किया था महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने, जो कि है शासन आपलिया द्वार पोर्टल, दारी सॉरी आपलिया दारी पोर्टल। इसके अलावा फ्रेंड्स महाराष्ट्र में जो अहमदनगर है उसका नाम अहिल्याबाई होलकर जी के नाम पे रखा गया है। नेक्स्ट महाराष्ट्र सरकार ने सलोखा योजना को शुरू किया स्टेट में। महाराष्ट्र में एक नया इनिशिएटिव शुरू किया गया था महाराष्ट्र के नागपुर शहर में, जो इनिशिएटिव था बेगर फ्री सिटी का इनिशिएटिव। नेक्स्ट महाराष्ट्र पहला स्टेट बना था जिसने पास किया था लोकायुक्त बिल को। इसके अलावा फ्रेंड्स नेक्स्ट ध्यान रखेंगे एक लोन स्कीम यहाँ पे शुरू की गई थी जिसे नाम क्या दिया था जीवला। ये महाराष्ट्र के प्रिजन डिपार्टमेंट ने स्टार्ट की थी। महाराष्ट्र सरकार ने चलो मोबाइल एप्लीकेशन और बसों के लिए स्मार्ट कार्ड भी शुरू किए थे। तो ये सभी हमारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं फ्रेंड्स महाराष्ट्र से रिलेटेड।
आती है नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है रिसेंटली राजौरी चिकरी वुडक्राफ्ट, इसके अलावा Mushk Budji rice secure GI tags from which state और यूटी। सो यहाँ पे देखिए दो प्रोडक्ट हैं, एक है राजौरी चिकरी वुडक्राफ्ट और दूसरा है देखिए मुश्क बुदजी चावल। किस राज्य या किस केंद्र शासित प्रदेश से इन्हें जीआई टैग प्राप्त हुआ है? राइट आंसर है जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर से अभी इन्हें रिसेंट मिला है जीआई टैग। बात करें राजौरी डिस्ट्रिक्ट चिकरी वुडक्राफ्ट की, तो देखिए इस मतलब एक तरीके से ना इसमें बहुत फाइन ग्रेन जो है वुड और जो चिकरी होती है, चिकरी वुड होती है, उसको जो जम्मू प्रोविंस के हिल रेंज है वहाँ पे देखिए ये मिलता है और उसमें काफ़ी अच्छे से डेलिकेट करके उसमें चीज़ें बहुत अच्छे से तराशा जाता है इसको। और इसके अलावा मुश्क बुद्धजी राइस है, ये short bold grains aromat aromatic essence thrive amidst the elevated heaven to Kashmir. मतलब ये छोटे होते हैं, बोल्ड इनका ग्रेन, ग्रेन का बोल्ड होता है, इनकी जो एसेंस होती है काफ़ी एरोमेटिक होती है। तो ये दोनों के दोनों जो प्रोडक्ट हैं काफ़ी फेमस है जम्मू कश्मीर से और वहाँ की एक तरीके स्पेशलिटी को दिखाते हैं और इन्हें मिला है जम्मू कश्मीर से अभी जीआई टैग। जम्मू कश्मीर से कुछ और न्यूज़ की बात करते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए जम्मू कश्मीर ने अभी एक एप्लीकेशन लॉन्च की थी, मोबाइल दोस्त एप्लीकेशन। इसके अलावा जम्मू कश्मीर के एग्रीकल्चर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने लॉन्च किया था किसान संपर्क अभियान को। नेक्स्ट न्यूज़ ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जम्मू कश्मीर सरकार ने लॉन्च किया था plantation drive international women's day के अवसर पे। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने जो है मल्टीपल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की यहाँ पे आधारशिला रखी। नेक्स्ट याद रखेंगे फ्रेंड्स, जम्मू कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा, उन्होंने एक पोर्टल लॉन्च किया था और पोर्टल का नाम क्या था? अवसर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है what is the current repo rate after the third bi monthly monetary policy for fiscal year 24। Fiscal year 24 के लिए तीसरी द्विमासिक मौद्रिक नीति के बाद वर्तमान में रेपो रेट क्या है? तो रेपो रेट देखिए अनचेंज्ड है, 6.5% पहले था, अभी भी 6.5% ही रेपो रेट है। अच्छा, अगर फ्रेंड्स बात करें रेपो रेट होता क्या है, तो रेपो रेट वो होता है देखिए जब आरबीआई जो है, जो अन्य कमर्शियल बैंक्स होते हैं उनको लोन जब देता है तो जिस इंटरेस्ट पे आरबीआई उन्हें लोन देता है, जो वो रेट होता है उसको कहते हैं रेपो रेट, और वो कितना है इस टाइम पे 6.5%। इंटरेस्ट रेट्स की बात करें तो देखिए रेपो रेट तो अनचेंज्ड है 6.5%, एसटीएफ यानी स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी इसका रेट है 6.25%, marginal standing facility M S F rate and bank rate maintain ही है 6.75% पे और सी आर आर है 4.5%। ये जो रेट होते हैं ये एग्ज़ाम में डायरेक्टली ही पूछ लेते हैं कि ऐसा नहीं कि ये वैल्यू नहीं पूछ सकते, ये इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ हैं।
अगला question, which of the following bank has launched a twenty four into seven of video banking service providing customer with real time video calls for banking services? किस बैंक ने 24/7 वीडियो बैंकिंग सेवा शुरू की है, जिसमें आप देखिए जो रियल टाइम वीडियो कॉल है वो कर सकते हैं कस्टमर्स, और ये फैसिलिटी किसने शुरू की है? AU small finance bank limited ने। AU small finance bank पहला ऐसा बैंक बना है जिसने इस टाइप की सर्विस को लॉन्च किया है। ये जो फैसिलिटी अवेलेबल होगी banks customer irrespective of this type of their banking relationship, मतलब वो अपनी बैंकिंग से रिलेटेड जैसे credit card, loan, saving, digital savings, basic service savings, current account etcetera, इन सभी के बारे में जो है वो फैसिलिटी, ये सारी चीज़ें अवेलेबल होंगी देखिए इस फैसिलिटी में, और कस्टमर्स जो है वो इनके बारे में जो भी उनकी क्वेरीज होंगी वो सभी यहाँ पे, अ, उनका समाधान होगा। तो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन ये जो है वो सर्विस को स्टार्ट किया है AU स्मॉल फाइनेंस बैंक ने। AU small finance bank limited की स्थापना हुई 1996 में, हेडक्वार्टर इसका है जयपुर राजस्थान में। इसके फाउंडर और एमडी सीईओ हैं संजय अग्रवाल, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं उत्तम टिब्रेवाल और इसकी टैगलाइन है चलो आगे बढ़ें। हम भी चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as additional director general of Indian coast guard? भारतीय तटरक्षक बल के अतिरिक्त महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर एस परमेश। तो एस परमेश जो है फ्रेंड्स ये एडिशनल डायरेक्टर जनरल बने हैं इंडियन कोस्ट गार्ड में। इसके अलावा कुछ और अपॉइंटमेंट्स की बात करते हैं तो देखिए अभी साइरस पूनावाला's ग्रुप के लिए स्ट्रेटेजिक एडवाइजर कौन अपॉइंट हुए? Keki Mistry. Central board of indirect taxes and custom के चेयरमैन बने संजय कुमार अग्रवाल। क्वेलकॉम इंडिया के प्रेसिडेंट बने सवी सोनी और मिलिट्री नर्स सर्विस में एडिशनल डायरेक्टर जनरल पद पे अपॉइंट कौन हुई? अमिता रानी। अगला question, who has been appointed as a new MD and CEO of SBI Life Insurance Company? तो SBI life insurance company के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है यहाँ पे अमित झिंगरान। इनको जो है फ्रेंड्स अपॉइंट किया गया है। ये SBI life insurance company के एमडी और सीईओ अपॉइंट हुए हैं। करंटली देखिए ये हैदराबाद सर्किल में चीफ जनरल ऑफिसर के रूप में कार्यरत हैं। उन्होंने अगस्त 1991 में पीओ के रूप में शुरुआत की थी और काफ़ी इंटरनेशनल बैंकिंग्स में अलग-अलग पोजीशंस पे इन्होंने काम किया है और अब करंट में ये एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस के एमडी और सीईओ पद पे अपॉइंट हुए हैं।
अगला question, who will lead the 28 member Indian team at world world athletic championships in Budapest Hungary? देखिए जो वर्ल्ड एथलेटिक चैम्पियनशिप है ना, इसमें 28 जो मेंबर्स इंडियन टीम है उसका नेतृत्व कौन करेंगे? तो उन इनका नेतृत्व करेंगे javelin thrower Neeraj Chopra. World athletic championship ये 19 अगस्त को स्टार्ट हो जाएगी देखिए, और ये कहाँ पे होने जा रही है ये भी याद रखेंगे, बुदापेस्ट हंगरी में। नीरज चोपड़ा दो बार डायमंड लीग देखिए मीटिंग्स इन्होंने जीती, एक बार 5 मई दोहा में हुआ था और एक बार 30 जून लॉसिन में हुआ था, और ये जीती किसने? तो इसमें विनर रहे थे नीरज चोपड़ा, और यही जो है इंडियन टीम का इसमें नेतृत्व करेंगे। तो यहाँ पे कंप्लीट होते हैं फ्रेंड्स हमारे current affairs के क्वेश्चंस। अब बात करते हैं स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस की। सो देखिए पहला question, in which Indian state is the flamingo festival celebrated? Flamingo उत्सव किस भारतीय राज्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। तो आंध्र प्रदेश में सेलिब्रेट किया जाता है फ्लेमिंगो फेस्टिवल। मेन पर्पज़ यह ये होता है इस फेस्टिवल को मनाने का कि जो टूरिज्म है उसको प्रमोट करना। और ये फेस्टिवल देखिए ऑर्गेनाइज होता है विंटर सीज़न में, जब माइग्रेटरी बर्ड्स जो हैं, thousand of migratory birds visit करती हैं जो है वो यहाँ पे, तो उसी दौरान जो है इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है। अगला question, Fatehpur Sikri was founded as a capital of the Mughal empire by dash. Fatehpur Sikri की स्थापना किस आ, किसके द्वारा मुगल साम्राज्य की राजधानी के रूप में की गई थी? तो सही आंसर हो यहाँ पे अकबर। फतेहपुर सीकरी जो है इसे बिल्ड किया था मुगल एम्परर अकबर ने, और उन्होंने प्लान किया था कि जो सिटी है इसको बना इसको शहर बनाया जाएगा, बट कुछ टाइम में ही देखिए यहाँ पे वाटर की कमी की वजह से इस सिटी को खाली करना पड़ा था। और 20 साल की में ही मुग़ल ने अपनी जो कैपिटल है वो शिफ्ट कहाँ कर ली थी? लाहौर में शिफ्ट कर ली थी। फतेह सीकरी जो है इसको बिल्ट देखिए किया गया था बिटवीन 1571 एंड 1585 के बीच में जो है इसको बिल्ट किया गया था। मुग़ल डायनेस्टी की बात करते हैं तो मुग़ल डायनेस्टी की स्थापना किसने की थी ये भी याद रखेंगे, बाबर ने की थी। कब? 1526 में। अगला question, which Veda depicts the information about the most ancient Vedic age culture? सबसे प्राचीन वैदिक युगीन संस्कृति की जानकारी किस वेद में मिलती है? आंसर होगा यहाँ पे ऋग्वेद। ऋग्वेद जो है ये चार जो वेदास हैं उसमें सबसे ओल्डेस्ट है, सबसे पुराना है। ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, कई बार यही पूछ लेते हैं कि सबसे ओल्डेस्ट वेदा कौन सा है, आपका आंसर रहेगा ऋग्वेद।
Next question, Maginot Maginot line exist between which country? तो मैजिनोट जो रेखा है ये किस देश के बीच में विद्यमान है? तो ये रेखा है फ्रांस और जर्मनी के बीच। मैगिनोट लाइन एक डिफेंसिव लाइन है फ्रांस में और इसे 1930 में जो है वो कंस्ट्रक्ट किया गया था। कुछ और इंपॉर्टेंट लाइंस की बात करें, जैसे डूरंड लाइन की अच्छा बात कर लेते हैं, तो ये पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच है। इसी तरह अगर बात करें फ्रेंड्स मैकमोहन लाइन, ये इंडिया और चाइना के बीच है। ये इंपॉर्टेंट लाइंस हैं, ध्यान रखिएगा इनके बारे में, इस तरह से पूछ लेते हैं। रेड क्लिफ लाइन की बात करते हैं, रेड क्लिफ लाइन तो ये इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ये लाइन है। अगला question, who was the first Tirthankar of Jain? जैनियों के पहले तीर्थंकर कौन थे? सही आंसर है ऋषभदेव। तो ऋषभदेव जो थे ये जैन धर्म के पहले तीर्थंकर थे। और अगर बात करें सबसे लास्ट तीर्थंकर, ये भी पूछ सकते हैं, तो आपका आंसर होगा महावीर। तो यहाँ हमारे सभी क्वेश्चंस फ्रेंड्स हो गए हैं कंप्लीट। अब बात करते हैं रिवीजन की, तो चलिए कल के क्वेश्चंस को रिवाइज कर लेते हैं फ्रेंड्स। पहला क्वेश्चन है, which ship participated in PASSEX 2023 with Royal Saudi Navy? किस जहाज़ ने भाग लिया था भारत की तरफ से? आईएनएस चेन्नई ने। दूसरा question, G twenty members countries को डेडिकेटेड जो एक आर्ट एग्जीबिशन है, कला प्रदर्शनी है कि किस राज्य में शुरू हुई? तो ये कला प्रदर्शनी शुरू हुई बिहार स्टेट में। Next, which state government is planning to build a dam in the state of at a cost of 6,134 crore rupees? तो इस डैम को बनाने की योजना बना रही है हरियाणा सरकार। Who has been appointed as a new chief financial officer of Elon Musk owned car maker Tesla? तो टेस्ला के जो नए अभी मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में अपॉइंट किया गया है किसे? वैभव तनेजा को। Who has been awarded Global Leader Award 2023 for health care expansion in Africa? Africa में देखिए फ्रेंड्स स्वास्थ्य सेवा विस्तार, तो देखिए जो अवार्ड है किसे मिला है? आंसर होगा जयशेष सैनी। अगला question, which of the following state has been awarded best performing state award in cadaver organ donation? किस राज्य को शव अंगदान में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Answer Tamil Nadu. Next question, which of the following team won the F A Community Shield 2023? किस टीम ने एफ ए कम्युनिटी शील्ड 2023 जीता है? तो कौन सी टीम है? आर्सेनल। आर्सेनल टीम ने टाइटल जीता और इन्होंने डिफीट किया फाइनल में मैनचेस्टर सिटी को। सो, यहाँ फ्रेंड्स हमारे क्वेश्चंस हो गए हैं कंप्लीट। कल आप लोगों से हमने टेस्ट में चले दो क्वेश्चन पूछे थे, उन्हें डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन था पहला, अजय वॉरियर, ये अभ्यास इंडिया और ब्रिटेन के बीच में आयोजित किया गया।
और सेकंड क्वेश्चन था हमारा कि जो है सिक्सटी एट हुंडई फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसने जीता? तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता है गंगूबाई काठियावाड़ी ने। सो, बिल्कुल सही आंसर है फ्रेंड्स आप सभी के। आज के हमारे कमेंट हैं Soumya Anand and Pallavi Kumari. So thank you so much both of you. चलिए फ्रेंड्स अब क्वेश्चंस की बारी आती है आप लोगों की। तो पहला क्वेश्चन है देखिए आज का, in which year was the McMahon line put in effect. तो मैंने आपको बता दिया था कि जो मैकमोहन लाइन है देखिए ये किस किस के बीच में है। अब यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा है गया है कि ये किस वर्ष में लागू की गई थी। दूसरा क्वेश्चन है भारत के किस शहर को मैनचेस्टर ऑफ द ईस्ट यानी पूर्व का मैनचेस्टर कहा जाता है। सो ये दो क्वेश्चन है आप सभी के लिए होमवर्क के लिए, और आप इनके आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं फ्रेंड्स। इसी के साथ आज की यहाँ पे वीडियो के सभी क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं और अपनी तैयारी को फ्रेंड्स बहुत अच्छे से रखें। देखिए अगर आप हार्डवर्क करेंगे, कितनी भी प्रॉब्लम्स क्यों ना आए, आप उन्हें फेस कर पाएंगे, आप उनसे बाहर निकल पाएंगे। तो इसलिए हार्डवर्क करें, अच्छे से मेहनत करें फ्रेंड्स, और अपने ऊपर विश्वास ज़रूर रखें। ये दो तीन चीज़ें अगर आप अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करेंगे तो ये आपको सक्सेस की ओर लेके जाएगा। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस में फिर आपसे मिलेंगे। आप चैनल पे बाकी अदर प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें। आप लोग अपने current affairs को वीकली और मंथली भी रिवाइज़ करें। उसके लिए चैनल पे वीकली current affairs की प्लेलिस्ट और मंथली current affairs playlist अलग से भी है, आप वहाँ पे इजीली वीडियोस देख सकते हैं। करंट अफेयर टॉपिक्स अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो करंट अफेयर टॉपिक्स 2023 की प्लेलिस्ट है, इन सभी को ज़रूर देखें फ्रेंड्स। ये सभी आपके लिए एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं। Thank you so much for watching this video.